हेलो फ्रेंड्स, सभी को सुप्रभात और शुभ का नमस्कार। मैं हूं आपके साथ अंजलि बालियान और आप सभी का स्वागत करती हूं। दोस्तों, जितनी भी आपकी टीचिंग से संबंधित अपडेट्स होती है, चाहे वो डीएलएड के रिजल्ट से संबंधित हो या UPTET सीटेट के फॉर्म से भर्ती से संबंधित हो, सभी जानकारी के लिए आपका ये प्लेटफॉर्म आपके लिए हमेशा तत्पर रहता है। सबसे पहले आपको न्यूज़ या अपडेट्स प्रोवाइड करने में और बिल्कुल ऑथेंटिक। तो दोस्तों, आज फिर से एक बड़ी अपडेट आई है। चलिए बात करें किस सम, किससे संबंधित है, तो ये संबंधित है UPTET 2020 से, ठीक है। जो आपका UPTET 2020 जिसका कि एग्ज़ाम बोला गया था आपसे जनवरी में कराने के लिए और फॉर्म भरे जाने थे दिसंबर में, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ ऐसा समय को बढ़ाते हुए जा रहे हैं और कल जो बैठक हुई थी उसके अनुसार क्या परिणाम निकला है वो भी आप इसके साथ साथ ही जान पाएंगे, ठीक है। तो यानी UPTET की जो समय सारिणी है, टाइम टेबल है कि कब एग्ज़ाम होना था, कब उसके फॉर्म भरे जाने हैं, उन सभी में संशोधन किया जा रहा है, संशोधन का प्रस्ताव भेजा जा रहा है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पूरी जानकारी क्या है। दोस्तों, इसी तरह की सभी अपडेट्स को पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन को पाने के लिए, और बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, नहीं तो आप सब्सक्राइब करोगे खाली तो आपके पास फिर भी नोटिफिकेशन नहीं जाएगी, तो बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस किया कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अब आगे की जानकारी क्या कहना है। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET 2020 की समय सारणी में संशोधन हो रहा है। अब 15 जनवरी के आसपास ऑनलाइन आवेदन शुरू हो सकता है। यानी पहले की अगर बात करें, पहले कहा गया था कि दिसंबर में आवेदन हो जाएंगे और जनवरी में आपके एग्ज़ाम करा लिए जाएंगे या फरवरी में, ऐसी बातें थी। लेकिन अब क्या कहा जा रहा है कि 15 जनवरी के आसपास से तो आपके ऑनलाइन आवेदन शुरू किए जाएंगे और जो परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने शासन को प्रस्ताव भेज दिया है और आदेश आने के बाद प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, जैसा भी कोई आदेश आएगा वही परीक्षा अब फरवरी की जगह मार्च में कराने की तैयारी है। क्योंकि जब भाई फॉर्म की डेट बढ़ा रहे हैं, फॉर्म भरे जाएंगे 15 जनवरी के आसपास, तो फिर एग्ज़ाम को शेड्यूल करने में समय चाहिए होता है, तो इसी वजह से फिर यहाँ पर देरी हो सकती है आपके एग्ज़ाम में, मार्च के लगभग आपके एग्ज़ाम होंगे, ठीक है गाइज। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में दोस्तों ये बताना कि आपको लगता है कि अगर इस तरह से टाइम बढ़ाया जा रहा है UPTET के फॉर्म भरवाने का, एग्ज़ाम कराने का, तो क्या ये आपके लिए सही है या फिर नहीं, ठीक है। और अगर सही है तो किस वजह से, किस कारण से आपको लगता है कि ये इस तरह से टाइम बढ़ना सही है कि हमें प्रिपरेशन का ज़्यादा मौका मिले। जो भी आपका व्यू है आप कमेंट बॉक्स में मेरे साथ ज़रूर शेयर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
तारीख का ऐलान शासनादेश में होगा, बाकी अन्य बदलाव पूर्ववत रहेंगे, ठीक है, बाकी पहले के जैसे ही रहेंगे। और यही जानकारी थी जो आपको मुझे बतानी थी दोस्तों। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें, उनको बताएं कि अब एग्ज़ाम जो है मार्च में शेड्यूल होगा, मार्च के लगभग आपका जाके एग्ज़ाम होगा, फरवरी में होने के चांसेस बिल्कुल नहीं हैं। तो आप बहुत बेहतर तरीके से अपनी तैयारी कर सकते हैं। और फॉर्म भरे जाने हैं आपके पंद्रह जनवरी के आसपास, ठीक है, पंद्रह जनवरी के। और जो भी इन्फॉर्मेशन आपकी इससे रिलेटेड आएगी मैं आपको एकदम तुरंत से आपके साथ शेयर ज़रूर करूंगी। So guys take care, bye bye. आज के लिए इतना ही, आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।